राजस्थान में कांग्रेस को सत्ता से हटाकर बीजेपी सरकार बनाने जा रही है। विधायक दल की बैठक के साथ ही नए मुख्यमंत्री के नाम को लेकर दावेदारों की धड़कनें तेज होने वाली हैं। नए मुख्यमंत्री के तौर पर पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje का नाम दावेदारों में सबसे आगे चल रहा है। हालांकि ऐसा न हुआ तो क्या Vasundhara के पास कौन सा विकल्प रहेगा? विधानसभा अध्यक्ष बनाया जा सकता है। पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje को वापस मुख्यमंत्री बनाए जाने को लेकर संशय बरकरार है और ऐसी स्थिति में सियासत की नजरें उनकी अगली भूमिका पर टिकी हुई हैं कि अब उनकी अगली भूमिका क्या होगी। सियासी गलियारों में चर्चा है कि यदि उन्हें मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया तो संभवतः उन्हें विधानसभा अध्यक्ष बनाया जा सकता है और ऐसे में बीजेपी Vasundhara को विधानसभा अध्यक्ष बनने के लिए राजी करने की कोशिश कर सकती है। यह अलग बात है कि वो ये विकल्प चुनती हैं या नहीं। पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार में भी कुछ ऐसा ही संकट सामने आया था जब यहां Ashok Gehlot और सीपी जोशी मुख्यमंत्री के दावेदार थे। इस दौरान कांग्रेस ने सीपी जोशी को संतुष्ट करते हुए उन्हें विधानसभा अध्यक्ष बनाया। ठीक ऐसी स्थिति में बीजेपी भी ऐसा कर सकती है। केंद्र की राजनीति, मोदी सरकार में मंत्री पद, Vasundhara Raje के सामने दूसरा विकल्प केंद्रीय मंत्री बनाने के तौर पर बीजेपी रख सकती है। 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और ऐसे में बीजेपी उन्हें केंद्र में लाकर मंत्री बना सकती है। इसका बीजेपी काफी समय से प्रयास भी कर रही है। बीजेपी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाने के पीछे सियासी गलियारों में भी यही माना जा रहा था। बीजेपी अब Vasundhara Raje को केंद्र की राजनीति में ले जाना चाहती है। ऐसे में बीजेपी मुख्यमंत्री नहीं बनाने की स्थिति में उन्हें केंद्रीय मंत्री का विकल्प भी दे सकती है। पायलट की तरह पहले इंतजार, फिर बगावत का रुख इख्तियार। सियासी गलियारों में चर्चा है कि Vasundhara Raje मुख्यमंत्री के पद के अलावा कोई और पद लेने को तैयार नहीं होती हैं, तो फिर क्या बीजेपी में भी कांग्रेस जैसी पायलट गहलोत वाली स्थिति सामने आ सकती है? चर्चा यह भी है कि Vasundhara बाद में अपने समर्थक विधायकों की मदद से उलटफेर करने की कोशिश भी कर सकती है। हालांकि Vasundhara Raje ने बीते दिनों ये संकेत दिए थे कि वो पार्टी लाइन से कभी बाहर नहीं जाएंगी, लेकिन राजनीति अनिश्चितता का खेल है। राजनीति में कभी भी कुछ भी संभव है। लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए कर सकते हैं राजी। मुख्यमंत्री नहीं बनने से नाराज Vasundhara Raje को बीजेपी एक मजबूत विकल्प लोकसभा अध्यक्ष का पद दे सकती है और इसके लिए राजी कर सकती है। अगले वर्ष लोकसभा का चुनाव होने वाला है और साथ में वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला का कार्यकाल भी पूरा हो जाएगा। ऐसी स्थिति में बीजेपी महिला आरक्षण की बात करते हुए Vasundhara Raje को लोकसभा अध्यक्ष पद की सौगात भी दे सकती है।
उपराष्ट्रपति के लिए भी Vasundhara को मिल सकता है मौका। बीजेपी के पास एक महत्वपूर्ण विकल्प और है और इसके लिए भी Vasundhara को राजी किया जा सकता है। यह विकल्प है उपराष्ट्रपति का। चर्चा है कि Vasundhara Raje मुख्यमंत्री से छोटा कोई भी पद लेने को राजी नहीं होंगे। ऐसे में उपराष्ट्रपति का पद भी Vasundhara Raje को दिया जा सकता है और इसके लिए भी उन्हें मनाया जा सकता है। हालांकि इस पद पर Vasundhara के राजी होने की काफी कम संभावना है, क्योंकि उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति पद के बाद इसे राजनीति से सेवानिवृत्ति मानी जाती है।